दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, जायंट्स। जायंट्स यानी विशालकाय मानव। जायंट्स के ऊपर आज तक बहुत सी मूवीज़ और सीरियल्स बन चुके हैं, जिनमें उन्हें या तो एक इंसान के रूप में दर्शाया जाता है या किसी राक्षस के रूप में। लेकिन क्या इनका वजूद सिर्फ मूवीज़ और सीरियल्स तक ही है? क्या वाकई में ऐसे प्राणी होते भी थे या ये सिर्फ मानव की कल्पना मात्र ही है? देखिए दोस्तों, पहले तो मैं धार्मिक ग्रंथों में आस्था रखने वाले लोगों के लिए बताना चाहूँगा, चाहे वे किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हों। बाइबल में नेफिलिम का जिक्र मिलता है, जो कि नूह के दिनों में पैदा हुए थे। बाइबल में प्राचीन समय के नेफिलिम जायंट्स थे, जो कि बहुत ही हिंसक और क्रोधी स्वभाव के थे। बाइबल में उनके बारे में कहा गया है कि उनकी उत्पत्ति असाधारण रूप से दुष्ट दूत और पृथ्वी पर रहने वाली महिलाओं के विवाह स्वरूप हुई थी और उन्होंने पूरी पृथ्वी को हिंसा से भर दिया था। बाइबल में बताया गया है कि नेफिलिम भी बाकी बचे हिंसक लोगों के साथ पृथ्वी पर आई भयंकर बाढ़ द्वारा मारे गए थे। सैमुअल के बिब्लिकल बुक में गोलियत का जिक्र मिलता है, जिसे डेविड नाम के लड़के ने एकल युद्ध में यानी बिना सेना का इस्तेमाल किए हरा दिया था। और इसके अलावा अगर इस्लाम की बात की जाए तो उनका भी मानना है कि पृथ्वी पर जो पहला मनुष्य आदम आया था वो नब्बे फीट लंबा था, यानी आज के इंसान को देखकर अंदाज़ा लगाया जाए तो करीब सोलह गुना लंबा। ग्रीक्स पौराणिक कथाओं में भी ऐसे प्राणियों को gingetes का नाम दिया गया है, जो कि देवताओं के निकट संबंधी या आधे राक्षस थे। इनमें सबसे प्रसिद्ध सौ थ्रेशन गिंगेट थे, जिन्होंने देवताओं से युद्ध किया था। इनके अलावा भी कई तरह के जायंट्स की बात कही गई है। एलोडोई दो जायंट्स थे जिन्होंने तीन पर्वतों ओल्पमोस, ओसा और पेलियन को एक के ऊपर एक करके देवताओं को परेशान करने की कोशिश की थी। पॉलीफेमस एक आदमखोर जायंट था जिसके माथे के बीच में एक आंख थी और इस नाम के लड़के ने उसका सामना किया था। इसके अलावा ब्रिटिश द्वीप समूह में रहने वाले अंतिम जायंट गोगमो का वर्णन भी मिलता है। वेल्शमैन जेफरी ने ग्यारह सौ छत्तीस में हिस्टोरिया रेगमैन ब्रिटानिया लिखा था, जिसमें उन्होंने ब्रिटेन के राजाओं का इतिहास लिखा था। उन्होंने अपने लेखों में बताया है कि ब्रिटेन में उस समय जायंट्स की एक पीढ़ी का निवास था, जिनमें एक बारह फुट लंबा गोगमोग था। वो इतना विशाल और ताकतवर था कि ओक के पेड़ को एक टहनी की तरह उखाड़ सकता था। हिंदू ग्रंथों की बात करें तो चारों युगों में इंसान की उम्र और उसका आकार अलग-अलग था और साथ ही बहुत से विचित्र और विशालकाय मानवों का भी वर्णन मिलता है। जिस तरह वर्ष में ऋतुएं होती हैं, उसी तरह युग नामक चार ऋतुएं होती हैं, जिनकी कुल उम्र तिरतालीस लाख बीस हजार वर्ष है। प्रत्येक युग के बीच दुनिया में एक आंशिक विघटन होता है, जहां बाढ़, आग या अन्य प्राकृतिक आपदाओं के माध्यम से दुनिया को नष्ट कर दिया जाता है।
कलयुग की वर्तमान उम्र लगभग बावन सौ साल पहले शुरू हुई। ये वही वक्त है जिसके बारे में माया सभ्यता के कैलेंडर में और बाइबल में पृथ्वी पर आई बाढ़ के कारण विनाश हुआ था। कुंभकर्ण के बारे में तो आपको पता ही होगा। कुंभकर्ण जैसा विशालकाय प्राणी त्रेता युग में था। उस समय मानव की हाइट को मापने के लिए इंचिस और फीट का नहीं बल्कि गजों का प्रयोग किया जाता था। श्लोकों द्वारा एक अनुमान के अनुसार कुंभकर्ण की हाइट लगभग अस्सी गज रही होगी। एक गज में लगभग तीन फीट होते हैं। घटोत्कच की बात करें तो वो भी भयंकर तबाही मचाने के लिए पूरी कदकाठी रखता था। घटोत्कच द्वापर युग से संबंधित है। घटोत्कच इतना विशालकाय था कि मजबूरीवश कर्ण को अपना वो महत्वपूर्ण अस्त्र युद्ध में उस पर छोड़ना पड़ा था जो कि उसने सिर्फ अर्जुन के लिए बचाकर रखा हुआ था। इन सब के अलावा अगर सीधी सीधी बात कही जाए तो पिछले युगों में एक नॉर्मल इंसान की कद काठी ही इतनी थी कि वो सभी आज के इंसान के लिए जायंट्स ही थे।